है सो ही गालब आजे आज के इस व्बिडियों बात करें वाले हैं कि आप अपने फून पे एकउट को कैसे क्रिएट कर सकते इसके केवाई यसी बगेरा कैसे कंप्लीट कर सकते एंट उसने मनी को कैसे को ड्रांसपर कर सकते हैं जो कि आज की इस वीडिये आपको फॉल प्रॉसेस बताऊ हुआ कि आपको फॉन पे अकाउंट को कैसे सेट अप करना है क्रिएट करके वीडियो आपके लिए बहुत यादा हेलफुल होगी इस वीडियो को लाइक कर दना आप लीज चानल को सस्काइब जरू कर लेना मैं वीडियों करता हौं गएन सब्सक्राइब को अपने था करना है नितरफेस को आपको मिल जाता है तो इस आपको ओपिन करना ? एक सिंपले से आपको नंबरosis प talking नमबर तो आप ध्यान रखिए कि जो भी आप मोबाइल नमबर डाला है वह मोबाइल नमबर आपके बैंक एकाउंट पर लिंक होना चाहिए और साथ में उस मोबाइल नमबर पर एक रिचार्ज होना चाहिए जिसके तुरू मैसेज मतलब जा सके यूपी आई पर तो सिंपल स उसी फोन नमबर को आपको इधर पर इंटर कर देना है जो कि आपके बैंक एकाउंट पर लिंक है तो हम सिंपल से फोन नमबर को डाल लेते हैं फिर आंगे का प्रोसेस आपको बता देते हैं सुगई जैसी हमने फोन नमबर को डाल लिया है एंड प्रोसेड वाले बटन पर आपको simple से click कर देना है जैसी process पर click करते हैं तो आपसे permissions मांगी जाएगी तो allow पर आपको simple से click करना है and allow पर जैसी आप click करते हैं तो enter the five digit OTP मांगा जाएगा ये automatically आपके phone number पर deduct कर लेगा और आपका OTP इदर पर automatically generate हो जाएगा तो simple से कुछ ऐसा interface इदर पर आपको देखने को मिलेगा तो इदर पर आपको cancel पर simple से click करना है cancel पर जैसे ही click करते हैं जो आपको phone पर account है वो login हो चुका है बट अभी create नहीं हुआ है अब आपको create करने के लिए simple से एक bank account को add करना पड़ेगा जिससे आप अपने money को transfer करेंगे या फिर किसी के थुरू accept करेंगे अपने money को तो simple से add bank account का एक option उपर site पर ही आपको देखने को मिल जाता है इस add bank account पर आपको simply से click कर रहा है जैसी आप add bank account पर click करते हैं तो जिस भी bank पर आपका account हो उस bank को आपको इधर पर देख लेना है तो जैसे कि हमारा paytm payment bank है कि फिर अगर आपका sbi bank की किसी भी bank पर हो तो इधर से आप search कर सकते हैं मेरा flawl में paytm payment bank में है तो इधर से मैं search करूँगा paytm payment bank तो जैसे कि हम paytm payment bank सर्च कर लेते हैं यह bank आ चुका है इसके बाद आपसे mobile number पूँचा जाएगा तो जो भी आपके bank account पर यह number link हो जिससे भी आप अपने phone पर account को create किये हो वो number आपके bank account पर link होना बहुत ही ज़रूरी है तभी आपका bank account इधर पर add होगा तो simple से आपको choose कर लेना है कि first में हो sim यह फिर second में तो में second पर है तो second में sim select कर लेता हूँ and continue पर मैं जैसी क्लिक करता हूँ तो कुछ ऐसा interface आपको देखने को मिलता है and otp send हो चुका है जो भी आपके इस phone number से account होगा वो find करेगा phone पे इसके बाद आपका जो account है वो add हो जाएगा तो थोड़ा सम वेट कर लेते हैं इसको find करने तक का जैसी आप देख सकते हैं जो हमारा account है वो find कर लिया है and create UPI ID भी इदर पर generate हो चुगी है जैसी आप देख सकते हैं यह phone number add the rat axl हमारी जो UPI ID वो generate हो चुगी है branch भी बता दिया गया है जैसे ही आप इदर पर click करते हैं तो कुछ ऐसा interface देखने को मिल जाता है account added successful और साथ में आपके account की इदर पर details हो कर दी जाती है अब आपको UPI pin generate अगर आपको करना है आप पहले से नहीं किरिए generate किया होंगी UPI pin यह फिर आप Paytm account पर generate करें मतलब किसी भी account पर आप अगर UPI pin इसी बैंक के दुरू generate कर चुके हैं तो आपको दुबारा generate करने का कोई भी मतलब आपको कोई भी परेसानी देखने को नहीं मिले कि अगर आपने generate नहीं किया है तो इधर पर आपको generate UPI pin करके कुछ ओफसान देखने को मिलेगा फिर आपको उधर पर करना किया है इधर पर आपको card detail डालना है and card की expiry date डालनी है process पर आपको click करना है इसके बाद आपके phone number पर echo टी भी आएगा आपसे पूंचा जाएगा कि आप किस four digit pin को create करें तो आप four digit pin डालेंगे and confirm pin डालेंगे इसके बाद process पर आप simple से click कर देंगे इसके बाद जो आपका UBI pin को create हो जाएगा अगर आपका PTM account बना हुँ है उस पर आप UBI pin create किये हुँ है तो आपको कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगे simple से आपको account वाले logo पर click करना है left side पर उपर side पर इस पर जैसी ही आप click करते है तो जैसे कि मैं click कर लेता हूँ फिर कुछ ऐसा interface आपको इधर पर देखने को मिल जाता है नीचे scroll down करते है तो इधर पर आपको KYC detail पूछा जाता है please complete your KYC का एक option देखने को मिलता है तो simple से आपको verify पर click कर देना है verify पर जैसी आप इधर पर click करते हैं तो आपसे पूछा जाएगा document type मतलब कोई भी document से आप कर सकते हैं change की button पर आप simple से click करेंगे इधर पर आप pen card से कर सकते हैं diving license से कर सकते हैं voter ID card से कर सकते हैं पासफोर्ट से नहरेगा job card से आप कर सकते हैं तो simple से हम pen card से करेंगे तो pen card number आपको डालना है और pen card के holder का name आपको इधर पर enter कर देना है तो हम pen card number अपना डाल देते हैं and holder name इदर पर डाल देते हैं फिर submit करके आँगे का process आपको बता देते हैं सुगईच इधर पर हमने pen card का number and pen card के holder name का name इधर पर डाल दिया है and submit पर आपको simple से click कर रहा है जैसे इधर पर आप submit पर click करते हैं तो simple से इस तरह से आप बड़ी आसनी से phone पर account की KYC कर सकते हैं और साथ में account create कर सकते हैं अब हम check कर लेते हमारी KYC done हुई है या फिर नहीं हुई है तो simple से back जाते हैं एक बार refresh करते हैं एक बार पूरा cut कर देते हैं फिर से phone पर application open करते हैं ओपिन करने के बाद इधर पर आपको इधर पर cancel पर click करना है एकाउंट पर जाते हैं एकाउंट पर जाने क बाद जैसे कि आप देख सकते हैं हमारी KYC detail fill up हो चुकी है और हमारा pen card इधर पर add हो चुका है सुगई जिस तरह से आप बड़ी आसानी से अपने phone पर account को create कर सकते हैं इसका use कर सकते हैं और payment accept बगारा कर सकते हैं अगर आपको कुछी को money send करनी है तो two contact पर आपको simple से click करना है तो कुछ ऐसा interface आपको इधर पर देखने को मिल जागा यह plus का icon देखने को मिलता है इस पर जैसी आप click करते हैं आप phone number को enter कीजिएगा और आप उधर से बहुत यासानी से phone number पर payment कर सकते हैं अगर आप करना चाहते हैं scan करके payment तो इधर पर आपको simple से two account पर click करना है two account पर जैसी इधर click करते हैं तो UPI पर यह फिर bank account पर इधर पर आप payment कर सकते हैं scan करने के लिए भी मैं बता दो तो simple से scanner आपको उपर site पर देखने को मिल जाता है इधर से आप scan करके भी payment कर सकते हैं बहुत यह आसानी से simple से आपको scan करना है and UPI pin डाला है इसके बाद आपका payment successful तरीके से हो जाएगा और भी आप इधर बहुत ज़्यादा यूजिस कर सकते हैं अपने phone पर account का और मैं इसी account से related मैं वीडियो काफी अदा बना दूँगा अपने channel पर तो आप जाकर check out भी कर सकते हैं अब आप वीडियो देख रहे हैं तो मेरे चैनल पर अपलोड हो चुकी होंगे फोन पर related काफी वीडियो तो आप जाकर इसके टुटोरियल से बगेरा देख सकते हैं सुगए जाच की इस वीडियो में कुछ इतनी इंफर्मिसन आपके साथ सेर करनी थी सुगए जूड़ी वसंद आदेख को लाइक बिए दना अपली चैनल पर नुए चैनल को सब्सक्राब करके बाला कि जवाब बाच करना थैंक्स वाचिंगा जाचिंगा जाचिंगा